प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। हमारे अति पवित्र सर्वशक्तिमान प्रभु की स्तुति और महिमा आज के दिन हो। हालेलुया। मेरे प्रिय लोग, परमेश्वर ने हमें एक साथ 2022 मई एक तारीख आशीषित करके दिया है कि हम अपने अति पवित्र सर्वशक्तिमान प्रभु की स्तुति कर सके, आराधना कर सके। इसलिए इस सुंदर अवसर के लिए हम दिल से धन्यवाद कहे। धन्यवाद पिता, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया, हालेलुया। पिछले पूरे दिन भर प्रभु ने हमें संभाला, उसके लिए हाथ उठाकर धन्यवाद कहे। धन्यवाद पिता, धन्यवाद, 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 धन्यवाद। स्तुति हो। रात को अच्छी नींद जो प्रभु आपने दी उसके लिए हम धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। आज के दिन आपने जो जगाया है हमें उसके लिए धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया, हालेलुया। आपकी दया से आज का दिन हम देख पाए हैं। प्रभु आप अपनी कृपा से आप हमें आज का दिन आप चलाएँगे, हाथ पकड़ कर उसके लिए धन्यवाद। आप हमारे आगे पीछे चारों तरफ से आपने हमें घेर रखा है, उसके लिए धन्यवाद। आपकी सुरक्षा के लिए धन्यवाद, धन्यवाद। आज शाम की मीटिंग को भी आप अद्भुत तरीके से आशीषित करते हैं, उसके लिए धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता। हालेलुया। पिछले चार महीने आपने आश्चर्य तौर से हमें चलाया। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल के महीने को आपने हाथ पकड़कर हमें चलाया, अपने पंखों के आड़ में हमें संभाले रखा, उसके लिए धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया। स्तुति हो, स्तुति हो प्रभु। आज के दिन हम एक साथ आपकी स्तुति करते हैं क्योंकि आप इस स्तुति के योग्य, महिमा के योग्य प्रभु है। हालेलुया। संगीतकार भजन संहिता इकहत्तर के पांचवें वचन में कहते हैं, क्योंकि हे प्रभु यहोवा, मैं तेरी ही बाट जोता आया हूँ, बचपन से मेरा आधार तू है। मैं गर्भ से निकलते ही तुझसे संभाला गया, मुझे माँ की कोख से तू ही ने निकाला, इसलिए मैं नित्य तेरी स्तुति करता रहूँगा। और ग्यारह वचन कहता है, हालेलुया, परमेश्वर ने उसको छोड़ दिया, उसका पीछा करके उसे पकड़ लो, क्योंकि उसका कोई छुड़ाने वाला नहीं। हालेलुया। उसके बाद हम आगे वचनों में हम पढ़ते हैं सत्रहवां वचन में भी कि परमेश्वर तू मुझे मुझको बचपन ही से सिखाता आया है और अब तक मैं तेरे आश्चर्य कर्मों का प्रचार करता आया हूँ। हालेलुया। और ते, तेईस और चौबीस में लिखा है, जब मैं तेरा भजन गाऊँगा तब अपने मुँह से और अपने प्राण से भी जो तूने बचा लिया है जय जयकार करूँगा, और मैं तेरे धर्म को धर्म की चर्चा दिन भर करता रहूँगा, क्योंकि जो मेरी हानि के अभिलाषी थे उनकी आशा टूट गई और मुँह काले हो गए। हालेलुया। आइए अपनी आँखों को बंद करें, हम साथ में प्रार्थना करेंगे। हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद करते हैं इस सुंदर अवसर के लिए आपने पिछले दिन और रात अद्भुत तरीके से संभाला, रात को अच्छी नींद दी, आरोग्य से बल के साथ जगाया प्रभु, उसके लिए धन्यवाद। प्रभु पिछले चार महीने आपने हमें संभाले रखा और ये नई महीने प्रभु हम आपकी ओर अपनी दृष्टि लगाते हैं। प्रभु आपके और जिसने भी दृष्टि लगाई है वो कभी लज्जित नहीं हुए, उसके लिए धन्यवाद। आप हमारे चेहरे को प्रभु आप प्रकाशित करते हैं, उसके लिए धन्यवाद। प्रभु ये संदेश सुनने वाले हर एक जन को व्यक्तिगत तौर से यीशु मसीह के नाम से आशीषित करते हैं। हालेलुया। यीशु मसीह के नाम से ये आशीष पाए, यीशु मसीह के नाम से ये आशीष पाए। हालेलुया। यीशु मसीह के नाम से ये जयवंत हो, यीशु मसीह के नाम से चंगाई उनको मिले, यीशु मसीह के नाम से वो आगे बढ़ने वाले हो। हालेलुया। प्रभु आपने हर एक जन को आशीषित किया, उसके लिए धन्यवाद। जो भी रोग से पीड़ित है यीशु मसीह के नाम से हर एक रोग के बंधन आज टूट जाए। जिनके शरीर में जो एलर्जी के कारण उनके घाव हो गए हैं उनके शरीर में, सब यीशु मसीह के नाम से उसमें से उनको चंगाई मिले। हालेलुया। यीशु मसीह के नाम से जो स्वर्ग और भूमि के नायक है, हर एक एलर्जी की शक्ति को यीशु मसीह के नाम से भस्म करते हैं। पूर्ण तरीके से चंगाई प्रभु आपने दी, उसके लिए धन्यवाद। हालेलुया। प्रभु जो लोग जो सुबह उठते हैं तो उनकी आंखें जो लोग लाल हो जाती है, यीशु मसीह के नाम से उसमें से उनको चंगाई मिले। हालेलुया। और जिन लोगों को उठने में, लेटने में जो सर में चक्कर जो आती है, यीशु मसीह के नाम से उसमें से चंगाई मिले। हालेलुया। जिनको नौकरी नहीं है, यीशु मसीह के नाम से नए रास्ते खुल जाए। आर्थिक विषय में प्रभु आप उनको छुटकारा दे रहे हैं, उसके लिए धन्यवाद। प्रभु बच्चे जो पढ़ाई कर रहे हैं, जो जिनका एग्जाम है, प्रभु आप उनको आगे बढ़ने में सहायता करें। हालेलुया। जो भी जरूरत के जो भी विषय है प्रभु सब आपके हाथों समर्पित करते हैं। और ये महीने का जो मीटिंग रहेगा प्रभु सबसे आशीष का कारण बन सके आज का दिन। हालेलुया। आपने हमारी प्रार्थना सुनी, उसके लिए धन्यवाद। सारा आदर और महिमा पिता आपको ही देते हैं। यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमेन, आमेन, आमेन। हालेलुया। मेरे प्रिय लोग याद रखें, आज हमारा मीटिंग रहेगा आ, इंडियन समय नौ बजे। हमेशा हमारा साढ़े नौ बजे रहता था, वो भी आ, सोमवार को, लेकिन हमारा आज के दिन रविवार को हमारा मीटिंग रहेगा, आज के दिन रहेगा। हालेलुया। क्योंकि आज महीने का पहला दिन है, तो ये महीने के आशीष को और वायदे को पाने का दिन है। हालेलुया। इसलिए बिना भूले इंडियन समय नौ बजे आज के दिन मीटिंग रहेगा, तो आप जरूर उसके भागी बने। ये मलयालम में रहेगा ये सर्विस। हालेलुया। और दूसरी चीज ये है कि ये जो महीने का पहला दिन जो है वो आ, क्या है, हम जानते हैं कि, अम, मजदूरी का दिवस है। हालेलुया। तो परमेश्वर ने जो हमें नौकरी दी है, जहाँ पर भी हमें रखा है, वहाँ सब परमेश्वर के आशीष को पाने के लिए हम, आ, मनन करेंगे और उस आशीष को पाते हुए आगे बढ़ेंगे। हालेलुया। आइए ध्यान देंगे वचन की ओर। पहले कुरिन्थियों की किताब तीन का छठवां वचन, उसमें लिखा है, मैंने लगाया, Apollos ने सींचा, परंतु परमेश्वर ने बढ़ाया। हालेलुया। इस वचन से पवित्र आत्मा हमें आ-, अगुवाई ये देते हैं कि हम काफी बार, बहुत बार कोशिश करते हैं आगे बढ़ने के लिए, हम, अ, समृद्धि पाने के लिए, लेकिन वचन हमें क्या सिखाता है कि परमेश्वर ही है जो हमें आगे बढ़ाता है। हालेलुया। यहाँ पे जैसे लिखा गया है कि मैंने लगाया, Apollos ने सींचा, परंतु परमेश्वर ने बढ़ाया। इसलिए शायद हमने, अ, कोई नया नौकरी में हमने कुछ किया होगा, हम काम जरूर करते होंगे, लेकिन उस नौकरी को आगे बढ़ाना या उस नौकरी में हमें आगे बढ़ाना वो हमारा परमेश्वर ही कर सकता है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम पूर्ण तरीके से दौड़ते रहते हैं, भागते रहते हैं, कैसे न कैसे समृद्धि पाने के लिए, भलाई प्राप्त करने के लिए, ऊंचाई प्राप्त करने के लिए, आर्थिक विषय में ऊंचाई प्राप्त करने के लिए हम दौड़ते रहते हैं, भागते रहते हैं, कार्य करते रहते हैं। लेकिन वचन हमें क्या सिखाता है कि हमारा परमेश्वर हमें आगे बढ़ाता है, हमारा परमेश्वर हमें ऊंचा उठाता है। इसलिए हम क्या देखते हैं वचन में भी, पुराने नियम में इसहाक के जीवन में कैसा था, वहां पर अकाल हुआ होता है, लेकिन वो वहां पर, अ, बीज वो वहां पर बोता है और उसको सौ प्रतिशत उसका फल उसको मिलता है। कैसे मिलता है? अकाल है, दुनिया भर में लोग चुप रहते हैं, दुनिया भर में लोग कुछ नहीं कर रहे होते, लेकिन इसहाक जो है पूर्ण प्रोत्साहन के साथ वहां पर बीज को बोया और वहां पे सौ प्रतिशत उसका फल उसने प्राप्त किया और वो फलदायक होते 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 वो धनवान हुआ। हालेलुया। ये कैसे हो सका? क्योंकि परमेश्वर ने वहां पर उसको बढ़ोतरी दी। इसलिए हमारे जीवन में भी कोई भी किसी भी तरह की बढ़ोतरी अगर हम चाहते हैं तो हम परमेश्वर के सामने रखें। हालेलुया। काफी बार होता है हम पूर्ण तरीके से कोशिश करते हैं, सब कुछ करते रहते हैं और बोलते हैं कि प्रभु आप आगे बढ़ाए, लेकिन हमें कार्य करना जरूरी है। यहाँ पे जैसे हम देखते हैं कि इसहाक ने बीज बोया, वैसे हमें भी बीज जरूर बोना है, हमें प्रवृत्ति करना जरूरी है। हम जब अपनी इच्छा के अनुसार प्रवृत्ति करते हैं तो उसकी बढ़ोतरी हमारा परमेश्वर देता है। इसलिए मानसिक तौर से, शारीरिक तौर से, आत्मिक तौर से हमें उत्साह होना जरूरी है प्रवृत्ति कार्य करने के लिए। जैसे कि यहाँ पे हम देखते हैं पौलुस क्या कहता है कि मैंने लगाया, Apollos ने वहां पर पानी डाला। हालेलुया। वैसे ही अगर हम किसी, आम, काम करने वालों को देखे, किसान को देखे, तो वो क्या करता है, वो वहाँ पर बीज को डालता है और फिर उसके चारों तरफ जो उसकी जो मिट्टी होती है उसको पूर्ण तरीके से साफ करता है, वो उसको हमेशा देखता रहता है, पानी डालता रहता है। वैसे ही हमें भी बहुत ही श्रद्धा से हमें जो कार्य, जो काम प्रभु ने हमें दिया है वो हमें अच्छे से करना ज़रूरी है, पूर्ण कर्तव्य के साथ करना है। और प्रार्थना के साथ जब हम अपने आप को समर्पित करते हैं प्रभु को, जब हम अपने हर एक कार्यों में हम उनको उसके भाग्य बनाते हैं, तो उसका जो उद्देश्य था वो कार्य का वो पूरा होगा। हालेलुया। और वो सौ प्रतिशत होगा और हमें वो पूर्ण तरीके से फलदायक करके देगा। हालेलुया। जैसे कि हम नीति वचन के सोलह में भी हम पढ़ते हैं कि हम पूर्ण तरीके से परमेश्वर के हाथों जब समर्पित करते हैं तो प्रभु हमें बढ़ोतरी देता है। इसलिए हमेशा परमेश्वर के साथ हम एक सहकर्मी बन के काम करने वाले हो। जैसे कि नीति वचन सोलह के तीन में लिखा है, अपने कामों को यहोवा पर डाल दे, इससे तेरी कल्पनाएँ सिद्ध होंगी। हालेलुया। इसलिए हमें पूर्ण तरीके से परमेश्वर के हाथों समर्पित कर देना है। हालेलुया। और जब हम अपने कार्यों को प्रभु के हाथों समर्पित करते हैं तो वो हमें पार्टनरशिप जब हम परमेश्वर के साथ करते हैं तो वो उसमें हमें बढ़ोतरी देते हैं, फलदायक हमें करके देंगे। वैसे मलाकी की किताब में भी अगर हम देखें उसके तीन के दस में हम पढ़ते हैं कि हमें पूर्ण तरीके से क्या करना है, जो भी है सब कुछ परमेश्वर को दे देना है। क्योंकि दस में लिखे सारे दशाम दशमांश जो है भंडार में ले आओ कि मेरे भवन में भोजन वस्तु रहे। और सेनाओं का यहोवा यह कहता है कि ऐसा करके मुझे परखो कि मैं आकाश के झरोखे तुम्हारे लिए खोलकर तुम्हारे ऊपर अपरंपार आशीष की वर्षा करता हूँ कि नहीं। हालेलुया। तो इसलिए मेरे प्रिय लोग, हम काफी बार जो है हमारा जो दशमांश है वो आधा देते हैं। ऐसा ना करें, हम पूरा देने के लिए अपने आप को समर्पित करें। जब हम ऐसे करते हैं हमारा परमेश्वर अपने स्वर्ग का जो भंडार है वो खोलकर हमारे ऊपर अपरंपार आशीष देगा। सिर्फ आशीष नहीं, अपरंपार आशीष की वर्षा करता है। हालेलुया। इसलिए जो भी हम कार्य करते हैं हम परमेश्वर के साथ सहकर्मी बने, परमेश्वर के हाथों समर्पित जब करते हैं, परमेश्वर से जब हम बात करके परमेश्वर से पूछकर उनके आलोचना से जब कार्य करते हैं तो प्रभु हमारे हर एक प्रवृत्ति को पूरा करेंगे। हालेलुया। इसलिए जब हम दशांश, दशमांश जो हमारा जो है वो परमेश्वर को जब देते हैं तो वो अपने भंडार से हालेलुया वो हमें आशीषित करते हैं। हालेलुया। इसलिए यहाँ पर जैसे लिखा है स्वर्ग का जो द्वार है वो हमारे लिए खुला जाता है। स्वर्ग का द्वार कोई भी बंद नहीं कर सकता और स्वर्ग का जो भंडार है वो कभी कम नहीं होता, ना उसमें कभी कोई घटी होती है। हालेलुया। इसलिए ये संदेश सुनने वाले हर एक जन को पवित्र आत्मा याद दिलाते हैं कि हम प्रार्थना करें, प्रवृत्ति करें और परमेश्वर के हाथों समर्पित करें। परमेश्वर के साथ हम सहकर्मी बने और विश्वास योग्यता के साथ जब हम काम करते हैं, परमेश्वर को जब हम सहकर्मी बनाते हैं, परमेश्वर के साथ एक पार्टनरशिप में जब हम काम करते हैं तो प्रभु हमें समृद्धि देंगे हमारे कामों में। हालेलुया। काफी बार ऐसा होता है कि लोग जो है अपने कामों में उन्नति क्यों नहीं प्राप्त करते, क्योंकि परमेश्वर ने जो दिया हुआ जो हमें वचन है उसके आधार पर हम कार्य नहीं करते हैं। इसलिए अपने आप को समर्पित करें इस वचन के आधार पर। आइए मेरे साथ कई यीशु मसीह के नाम से हम बढ़ेंगे और बढ़ेंगे और बढ़ते ही जाएँगे और उनकी महिमा को प्रकट करेंगे। We are blessed, we are really blessed and we are permanently blessed and highly favored. God bless you, God bless you, God bless you.